Hi friends, welcome to our YouTube channel KNOWLEDGE AREA। आज हम बात करेंगे इंपोर्टेंट एमसीक्यू ऑफ इकोनॉमिक्स की सीरीज नंबर 9 के बारे में, जो कि आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। Who among the following Indian freedom fighter made an attempt to estimate the per capita income of India? Bharat की पर कैपिटा इनकम को एस्टिमेट करने के लिए कौन सी इंडियन फ्रीडम फाइटर है जो ट्राई किए थे? गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, सुरेंद्रनाथ बनर्जी या दादा भाई नारोजी? इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, दादा भाई नारोजी। ये अटेम्प्ट किए थी 1867 से लेकर 68 के बीच में, जिसमें पर कैपिटा इनकम रखा गया था 20 रुपीस। कितने रुपीस? 20 रुपीस। दादा भाई नारोजी को कहा जाता है grand old man of India के नाम से। इनके अलावा इनको कहा जाता है आपका अनऑफिशियल एम्बेसडर ऑफ इंडिया के नाम से भी। इनके अलावा इनकी एक फेमस किताब है poverty and on British rule in India, इनकी एक फेमस किताब है। गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा फाउंड किया गया था आपका the servant of Indian society, Indian society. Gopal Krishna Gokhale, Surendranath Banerjee and Dadabhai Naoroji, ये सारे कौन है आपका मॉडरेट लीडर है, मॉडरेट लीडर भी है। Okay, next, who among the following has given the concept of human development? Human development की जो कंसेप्ट है वो किसके द्वारा दिया गया था? अमर्त्य सेन, महबूब उल हक, सुखमय चक्रवर्ती या जी एस चड्ढा। ये जो कंसेप्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट की, एक कंसेप्ट दिया गया था किसके द्वारा? महबूब, महबूब उल हक, जो कि ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट। महबूब, महबूब उल हक जो है वो एक पाकिस्तानी की, पाकिस्तान की इकोनॉमिस्ट है, पाकिस्तान की इकोनॉमिस्ट है। ओके, अमर्त्य सेन को मिला था आपका 1998 में नोबेल प्राइज मिला था और इनकी एक फेमस किताब है collective choice and social welfare. क्या है? Collective choice and social welfare. हम बात करते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट। ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एक रिपोर्ट है, वो पब्लिश किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा। यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1965 में, जिसकी हेडक्वार्टर आपका न्यूयॉर्क। और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के लिए कुछ क्राइटेरिया होता है, कौन कौन से आपका पर कैपिटा इनकम होता है, इसके अलावा लिटरेसी रेट की जरूरत होता है, इसके अलावा आपका स्टैंडर्ड ऑफ स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के बारे में बात किया जाता है। ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका option number B, Mahbub ul Haq. Next, in India national income is calculated by the central statistical office in which one of the following time period. देखिए नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया जाता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, और जो कैलकुलेट किया जाता है उसके लिए टाइम पीरियड क्या है, thirty first April to first March, first February, February to thirty first March, first April to thirty first March या twenty eight February to first March. इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका option number C, first April to thirty first March. Central statistical office को हम सी एस ओ के नाम से जान सकते हैं, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में। कहाँ है, न्यू दिल्ली। अरे ये फाउंड किया गया था आपका नाइनटीन फिफ्टी में, फिफ्टी वन में, नॉट फिफ्टी, नाइनटीन फिफ्टी वन में। देखिए नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस और N S S O, national sample survey office, ये दोनों मिलके उसका नाम हो जाता आपका कौन सी, एन एस ओ। और एन एस का फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस कहा जाता है। ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका option C, first April to thirty first March. Next, physical quality of life index is developed by, physical quality of life index जो कि पी क्यू एल आई के नाम से जाना जाता है, उसको किसके द्वारा डेवलप किया गया था, Maurice D Maurice, UNDP, Mahbub ul Haq या नन ऑफ द एबव। देखो महबूब उल हक की अभी अभी हम बात किए हैं जो कि ह्यूमन डेवलपमेंट की कंसेप्ट दिए थे। यूएनडीपी ये एस्टेब्लिश किया गया था आपका 1965 में, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में, ठीक है, न्यूयॉर्क में, और ये, अ, रिपोर्ट पब्लिश करता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की, ठीक है। और बाकी रहा आपका मॉरिस डी मॉरिस, तो पी क्यू एल आई जो डेवलप किया गया था वो किया गया था आपका option A Maurice D Maurice के द्वारा, और ये डेवलप, अ, हुआ था आपका 1970 के आसपास, 1970 में, ठीक है। पी क्यू एल आई जो बात करते हैं हम, ये कौन सी चीज़ को मेजर करता है, ये मेजर करता है आपका क्वालिटी ऑफ लाइफ के बारे, लाइफ को क्या करता है, ये मेजर्स करता है क्वालिटी ऑफ लाइफ को, जिसके लिए कौन कौन से मेजर्स की चीज़ें की जरूरत होता है। एक होता है आपका लिटरेसी रेट, सेकंड जो होता है आपका इन्फेंट मोर्टालिटी रेट, तीसरा जो होता है आपका लाइफ एक्सपेक्टेंसी। ये तीन चीज़ें की जरूरत होता है किसको मापने के लिए, अर्थात किसको जानने के लिए, पी क्यू एल आई को, अर्थात physical quality of life index. और ये जो पी क्यू एल आई जो डेवलप किया गया था वो किया गया था आपका मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा। किसके द्वारा, मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा। Okay, next.
Economic development means, economic development means क्या होता है? Economic growth, B economic growth plus structural and quality qualitative changes, C improvement in the living standard of the urban people, sustainable increase in gross national product. देखिए ऑप्शन सी तो ऐसा नहीं हो सकती कभी केवल आप अर्बन पॉपुलेशन के बारे में बात करते तो ये ऑब्वियसली गलत होगा। इकोनॉमिक डेवलपमेंट केवल इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में नहीं करता, पूरे चीज़ें को ओवरऑल लेके चलता है। इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ साथ क्या होना चाहिए, आपके पास क्वालिटेटिव चेंजेस होना चाहिए, नॉट फॉर द क्वांटिटेटिव। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा आपका वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। देखिए जो इकोनॉमिक जो ग्रोथ होता है या इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो होता है वो कुछ पॉलिसी या कुछ कह सकते हैं कुछ एक्टिविटी को लेके, जो एक्टिविटी या जो पॉलिसी किसके लिए काम करे, वो काम करे improve the economic wellbeing and quality of life, अर्थात मनुष्य की जो जीवन शैली है उसको कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट किया जाए और जो आर्थिक स्थिति है उसको कहीं ना कहीं बढ़ावा दिया जाए, तब जाके हम कह सकते हैं कि ये हो रहा है इकोनॉमिक डेवलपमेंट या ये हो रहा है आपका इकोनॉमिक की ग्रोथ। ओके, तो इसका जो कर-, इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका option number B. Next, how many target in the United Nation Sustainable Development Goal. United Nation Sustainable Development की गोल कितना है? ट्वेल्व है, फोर्टीन है, फिफ्टीन है या सेवनटीन है? तो United Nation Sustainable Development Goal जो है वो लगभग कितने हैं? सत्रह है। कितने गोल है? सत्रह गोल है। तो कौन कौन सी गोल है देखते हैं। पहला गोल नो पॉवर्टी, पूरे देश भर में कहीं भी जगह गरीबी नहीं होना चाहिए। जैसे आज के डेट में हम देखते हैं कि एक B P L below poverty line, एक होता है आपका A P L above poverty line. Zero hunger, भुखमरी के बारे में करते हैं कि पूरे देश भर में कोई भूखे ना मरे। गुड हेल्थ एंड वेलबींग, पूरा स्वास्थ्य सही रहे, क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड किया जाए, जेंडर इक्वालिटी होना चाहिए, क्लीन वाटर सैनिटेशन, ये पूरे सत्रह की सत्रह गोल क्या United Nation Sustainable Development Goal के रूप में माना जाता है। Okay, next, multi dimensional poverty index was publish first time in which year. देखिए मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स पहली बार कौन से साल में पब्लिश किया गया था, क्वेश्चन यही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो सकता है, 2004, 2008, 2010 या 2012। इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 2010। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 2010। इसकी लगभग 10 ऐसे इंडिकेटर है। कितने इंडिकेटर है आपका? 10 इंडिकेटर है। बट उसको मेजर्स करने के लिए हम कुछ चीज़ें लेके चलते हैं। मेजर्स करने के लिए क्या क्या है? पॉवर्टी, एजुकेशन की स्तर क्या है, इसके अलावा बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर मिल पा रहा है या नहीं, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है या नहीं, उसको देखा जाता है।
ओके, ये ज़्यादातर जो डेवलप किया जाता है आपका Oxford poverty and human development institution के साथ साथ यूएनडीपी, ये तीनों मिल के क्या करते हैं आपका मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स को पब्लिश करते हैं। Okay, next, Which of the following UN Commission is responsible for re- reviewing progress in the implementation of Agenda 21 and Rio Declaration on Environment Development? देखिए Rio Declaration on Environment and Development जो कहा जाता है ये आपको देखने के लिए मिलेगा रियो डी जेनेरियो। कहाँ? रियो डी जेनेरियो जो पर कहाँ देखने के लिए मिलता है? ब्राजील में। और ये देखने के लिए मिला था आपका 1992 में, 1992 में। इसमें से 100 ऐसे head of the state meet किए थे। और इसमें केवल हम बात कर रहे थे किसके बारे में? ग्लोबल क्लाइमेट चेंज के बारे में, और दूसरा जो था आपका बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के बारे में, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के बारे में। ओके, रियो डी जेनेरियो को ये कहा जाता है आपका अर्थ समिट भी कहा जाता है। कौन सी? अर्थ समिट भी कहा जाता है। इसमें पहली बार हम global climate changes sustainable development की भी बात रखते हैं। और बाकी रहा आपका एजेंडा 21 को इम्प्लीमेंटेशन हो या रियो डी जेनेरियो को, इसको रिव्यू किसके द्वारा किया जाता है, कौन सी कमीशन के द्वारा? एक किया जाता है आपका United Nation on sustainable development. Question आ जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता क्या है। देखिए इसमें the needs of the present without any compromising the ability of our future generation. हम अपने लिए भी खर्च करें लेकिन हमारे जो आने वाली जो पीढ़ी है उसके लिए भी थोड़ा बचा के रखिए। यही कहता है आपका सस्टेनेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट अर्थात धारणीय विकास। एजेंडा 21 क्या करता है कि भाई आप अपने देश में तो अपने देश के लिए एजेंडा 21 बनाइए, ग्रास रूट लेवल पे है तो ग्रास रूट लेवल पे एजेंडा 21 बनाइए। It mean each and every sector of the government they have to prepare the agenda 21 which is control the climate change और मेंटेन द बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। तो यही इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका option number C. Next, which of the following is deducted from GNP to arrive at NNP? GNP gross national product क्या है? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से क्या माइनस, क्या ऐसे चीज करेंगे जिसके जरिए क्या आएगा, क्या डिडक्ट करेंगे जिसके बाद क्या मिलेगा आपको? एनएनपी, नेट नेशनल प्रोडक्ट मिलेगा। तो जीएनपी से आप हमेशा क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन को माइनस करेंगे। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका ऑप्शन ए, डेप्रिसिएशन को माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा नेट नेशनल प्रोडक्ट। देखिए आपके पास गाड़ी है, गाड़ी आप बार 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 चला रहे हैं, चलाने के बाद उसकी कोई सामान, इसकी कोई टायर, सब कुछ कहीं ना कहीं एक समय के बाद क्या हो जाता है, उसका वैल्यू वो कहीं ना कहीं कम हो जाता है, तो उसको कहा जाता है आपका डेप्रिसिएशन। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन ए। जीएनपी से आप जब डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे तो वो आंसर जो बनेगा आपका net national product. NNP GDP plus income from abroad minus आपका कौन सी डेप्रिसिएशन आ जाता है, कौन सी डेप्रिसिएशन आ जाता है। Next, physical quality of life index range between, physical quality of life index अभी अभी हम पढ़े थे पी क्यू एल आई, ये जो डेवलप किसके द्वारा किया गया था, मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा, ठीक है ना। और ये नियर अबाउट 1970 में आपको दिया गया था ये कंसेप्ट। और इसमें हम एजुकेशन के बारे में बात की थी या लिटरेसी रेट के बारे में बात की थी, अपना quality, not a literacy, quality of, uh, quality के बारे में बात की थी। किसके बारे में, क्वालिटी के बारे में हम बात की थी। तो इसमें पूछा है रेंज पूछा है, रेंज क्या होगा, zero to ten, zero to, uh, one to ten, zero to hundred, one to hundred. तो इसका जो रेंज होता है वो होता है आपका one to hundred, one to hundred. ये मेजर्स करता है हमेशा क्वालिटी ऑफ लाइफ, किसको, क्वालिटी ऑफ लाइफ को। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thanks for.